जैसा कि आप लोगों पता होगा अभी तक मैं अपने चैनल पर इंफर्मेटिव वीडियो डालता हूं आज कि इस वीडियो का प्लैनिंग यह है कि मैं आप लोग के साथ एक अपना फुल डे ओफ एटिंग शेयर करने वाला हूं मतलब कि एक बल्किंग डायेट जो कि मैं अभ अपने प्रोटीन को कैसे हिट करता हों वह भी डाउट सप्रिमेंट तो नाव इस टाइम प्रेपेर और फ़र्स्ट मिल और अपना पहला मिल काफी सिंपल मिल होगा है और फ़र्स्ट मिल में है चाह ब्राउन ब्रेड और पांच अंडों का ओमनेट जिसमें की तीन होल एक ह और दो वाइड है और है एक मीडियम साइज स्वीट पेटेटो और इस मिल के टोटल कैलरी की बात करें तो इस मिल का टोटल कैलरी हो जायागा एप्रॉक्स 800 एड टोटल प्रोटीन हो जाएंगे एप्रॉक्स 28-30 ग्रैम इस मिल के साथ मैं मल्टि विटामिंग भी लूँग आप लोगों ने एक चीज़ नोटिस किया हुआ कि लेटली आवस नौट वेरी एक्टिव और उसका रीजन मैं किसी और वीडियो में डिसकस करूंगा उसके चलते क्या हुआ कि मेरे चैनल का रीच पूरा डाउन हो गया जितने यूज व्यूज आया करते थे अभी उसके हा करने का तो में कि आप कंस्टेंटली वीडियो अपलोड करते रहना अगर आपका थोड़ा से भी गैप होता है तो यूटूब आपका डिश डाउन कर देगा और फिर साहथ आपने मोटिवेशन लूच कर दो यूटूब पे वीडियो बनाने का तो इस चीज का धिहान रखन आप तो यह मेरा आज का सेकेंड मील होने वाला है जिसमें कि टू होल एक और टू एक वॉइट है और सबजी है वाइज है और थोड़ा सा सैलेड है और इस में के तोटल कैलिस की बाद करें तो 950 कैलिरीज है और इसका टोटल प्रोटीन 24 ग्रैम है इस मेल के बाद एक और म इस में ओमलेट है दो होल एक और एक वाइट का एक बनाना है और 200 ग्रैम और इसमें मैंने उपर से एक होल एपल काटके डाला हुआ है इसके कैलरीज और प्रोटीन में इसक्रीन पर डाल दूंगा और इस मिल को कम्प्रीट करने के बाद हम जाएंगे वोक आउट करेंगे में आज हम सोल्डर करने वाले हैं बट हमारा में फोकस पर रहाएगा चेस्ट की दो एकससाइस करेंगे तो जिस जिम में अभी ट्रेंड कर रहा हूं वह एक ओल्ड स्कूल टाइप जिम है तो वहां पर जो भी प्लेट्स और डंबल से वह सब लोहे के हैं जिसके चलते आद वीरो करेंगे डाद वीरोगा रैप अप करेंगे कि यहом जिल्म आदिए ये खेश्व में वाईपन दिह खेंगे अश्चल स्कूल स्कूल कि अबल टेम हो वीर के या व्ल्म ब्ल्वाल I thought I feel in love with you I thought I fell in love with you तो अभी हम अपना फाइनल मिल प्रिपियर करेंगे और इसमें हम सबसे पहले अपने चिकन को मेरिनेट करेंगे चिकेन को मेरिनेट करने के लिए हम पहले उसमें मसाले डालेंगे फिर इनको अच्छे से मिक्स करके पांसे दस मिनट के लिए फ्रीज में डाल देंगे फिर उसके बाद इसको हम फ्राइ करेंगे और अभी हमारा ये मिल तयार हो गया है और इस मिल में हमारा है चार रोटी, थोड़ाश चावल, 200 ग्राम चिकेन और सबजी और इस मिल का टोटल कैलोरीज और प्रोटीन स्कीन पर डाल दूँगा तो मैंने अपनी इस बलकिंग डाइट में टोटल चार मिल सेयर किये हैं और आपको ऐसे वीडियो पसंदार है तो प्लीज कोमेंट बीलो डाउन और आपको ऐसे वीडियो और भी चाहिए फुल ले ओफ इटिंग का तो आप वह भी बता सकते हो और अगर आपको मसल्स बिल्ड करने में प्रॉब्लम हो रहा है तो आप इस वाले वीडियो को देख सकते हो तब तक के लिए बाइट